नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में विधानसभा चुनाव को लेकर आज होगा मंथन। भारत निर्वाचन आयोग की टीम बुधवार की शाम रांची पहुँची है। आयोग के वरीय उप निर्वाचन आयुक्त धर्मेंद्र शर्मा, वरीय उप निर्वाचन आयुक्त नितेश कुमार व्यास और प्रधान सचिव अरविंद आनंद का Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार और अन्य पदाधिकारियों ने स्वागत किया। यह टीम रांची से पतरातू चली गई है। बता दें, पतरातू में हुई बैठक में के रवि कुमार ने टीम को राज्य में मतदाता सूची के लिए चल रहे पुनरीक्षण कार्यक्रम की वास्तविक स्थिति से अवगत कराया। राज्य पुलिस नोडल पदाधिकारी एवी होमकर ने लोकसभा निर्वाचन के दौरान विधि व्यवस्था की जानकारी दी। पतरातू पर्यटन विहार स्थित सभागार में गुरुवार को Jharkhand विधानसभा चुनाव की तैयारी को लेकर सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों के साथ मंथन होगा। राज्य में मतदाता सूची के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2024 के तहत चल रहे कार्यों को लेकर समीक्षा की जाएगी। विधानसभा चुनाव की तैयारियों की जिलावार समीक्षा होगी। आयोग देखना चाहेगा कि लोकसभा चुनाव के बाद Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए विभिन्न जिलों की तैयारियाँ कैसी है, Jharkhand में कितने चरणों में चुनाव कराए जा सकते हैं जिससे परेशानी नहीं हो। इसके बाद Jharkhand से इसके लिए सुझाव मांगे जाएँगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren कल 1500 पीजीटी शिक्षकों को देंगे नियुक्ति पत्र। Jharkhand के 1500 स्नातकोत्तर प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को मुख्यमंत्री Hemant Soren 12 जुलाई को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह का आयोजन धुरवा प्रभात तारा मैदान में दोपहर साढ़े बारह बजे से किया जाएगा। इसमें वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता और शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम विशिष्ट अतिथि के रूप में उपस्थित रहेंगे। पीजीटी के सात विषयों हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, गणित व इतिहास विषय के अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बता दें, राज्य में प्लस टू स्कूलों के इकतीस सौ बीस स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति के लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने विज्ञापन जारी किया था। इससे पहले तत्कालीन मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने 7 मार्च 2024 को शहीद मैदान में आयोजित समारोह में एक हज़ार बीस पीजीटी अभ्यर्थियों के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया था। Jharkhand में 200 यूनिट मुफ्त बिजली का लाभ इसी माह से। Jharkhand बिजली वितरण निगम के उपभोक्ताओं के लिए अच्छी खबर है। कैबिनेट के फैसले के अनुरूप 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली का लाभ जुलाई से ही मिलेगा। इसको लेकर ऊर्जा विभाग की ओर से जारी संकल्प के अनुसार उपभोक्ताओं को 200 यूनिट मुफ्त बिजली का लाभ अगस्त में आने वाले जुलाई के बिल से ही मिलना शुरू हो जाएगा। इसमें 200 यूनिट तक खपत पर बिल शून्य आएगा। बता दें, राज्य में घरेलू उपभोक्ताओं की कुल संख्या पैंतालीस लाख सतहत्तर हज़ार छः सौ सोलह है। इनमें इकतालीस लाख चौवालीस हज़ार छः सौ चौंतीस उपभोक्ता ऐसे हैं दो दो सौ यूनिट तक बिजली का इस्तेमाल करते हैं। ये सभी उपभोक्ता 200 यूनिट मुफ्त बिजली के दायरे में आ जाएँगे। राज्य सरकार के हर माह इस मद में तीन सौ चौवालीस पॉइंट तीन छः करोड़ रुपए खर्च होंगे। सरकार उक्त राशि सब्सिडी के रूप में Jharkhand बिजली वितरण निगम को उपलब्ध कराएगी।
Jharkhand में आज से तीन दिन बारिश के आसार। Jharkhand में करीब एक हफ्ते बाद मानसून फिर सक्रिय हो गया है। गुरुवार से 13 जुलाई तक यानी अगले तीन दिन रांची समेत राज्य के अधिकतर हिस्सों में अच्छी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने बारिश को लेकर राज्य के कई हिस्सों में येलो अलर्ट भी जारी किया है। गुरुवार को राज्य के कई हिस्सों में मेघ गर्जन और वज्रपात के आसार हैं। वहीं 12 जुलाई को उत्तर पूर्वी भाग के देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में भारी बारिश होगी। तेरह जुलाई को भी उत्तर पूर्वी भाग के अलावा मध्य Jharkhand के रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई। इधर बुधवार को भी रांची में आसमान में बादल छाए रहे और कांके रोड इलाके में हल्के दर्ज और रांची के कुछ इलाकों में बूंदाबांदी भी हुई है। अबुआ आवास योजना में लाभुकों को निर्माण सामग्री उपलब्ध कराए। ग्रामीण विकास, ग्रामीण कार्य एवं पंचायती राज मंत्री इरफान अंसारी ने बुधवार को विभागीय अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। उन्होंने ग्रामीणों की योजनाओं का सीधा लाभ पहुँचाने के संबंधित योजनाओं पर तेजी गति से कार्य करने का निर्देश दिया है। कहा है कि विकास के मद्देनजर विभाग इस बात का विशेष ख्याल रखे कि योजनाएँ तय समय सीमा में पूरी हो। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री का निर्देश है कि समाज के अंतिम पायदान में खड़े व्यक्ति तक सरकार की योजनाओं का लाभ पहुँचे, इसलिए हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता होनी चाहिए कि लोगों को योजनाओं का लाभ ससमय मिले। मंत्री इरफान अंसारी ने अबुआ आवास योजना की समीक्षा करते हुए कहा कि इस योजना के लाभुक गरीब और जरूरतमंद होते हैं। ऐसे में न्यूनतम दर पर उन्हें आवास निर्माण के लिए बालू जैसी निर्माण सामग्री उपलब्ध कराने की पहल करें। उन्होंने अबुआ आवास योजना के तहत पहले चरण में स्वीकृत किए गए दो लाख आवास और इसकी पहली किस्त की राशि जारी होने के बाद आवास निर्माण के प्रगति की जानकारी ली और इसमें तेजी लाने का निर्देश दिया है। किसानों को एक लीटर दूध पर पाँच रुपये प्रोत्साहन राशि जल्द। Jharkhand मिल्क फेडरेशन द्वारा संचालित दूध संग्रहण व्यवस्था में शामिल किसानों को जल्द ही प्रति लीटर दूध पर प्रोत्साहन राशि के रूप में पाँच रुपये मिलेंगे। किसानों को उनके द्वारा आपूर्ति की जा रही दूध के लिए फेडरेशन द्वारा भुगतान किए जा रहे मूल्य के अतिरिक्त यह प्रोत्साहन राशि राज्य सरकार द्वारा दी जाएगी। पूर्व से यह प्रोत्साहन राशि तीन रुपये प्रति लीटर है। बता दें, कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने बुधवार को अधिकारियों को इस बाबत का प्रस्ताव तैयार कर जल्द ही कैबिनेट में भेजने का निर्देश दिया है। इस योजना को लागू होने से राज्य के छियासठ हजार दुग्ध उत्पादकों को लाभ मिलेगा। बिरसा एग्रीकल्चर स्टूडेंट यूनियन के आवेदनों पर संज्ञान लेते हुए कृषि मंत्री ने मत्स्य विभाग की नियुक्ति में बीएफएससी डिग्री धारकों को ही एकमात्र मापदंड के रूप में प्रदान करने का निर्देश भी दिया है। उन्होंने सचिव को आगे की कार्रवाई सुनिश्चित करने की हिदायत दी है। Jharkhand के मरीजों की आवाज़ से एआई करेगा देश में टीबी की पहचान। टीबी के मरीजों की त्वरित पहचान कर उपचार सुनिश्चित करने के लिए सेंट्रल टीबी डिवीजन की ओर से अनोखी पहल शुरू की गई है। इसके तहत अब मरीज के एक से दस तक की गिनती और अ, आ, ई ई के उच्चारण की आवाज़ और खांसी की आवाज़ से टीबी की पहचान की जा सकेगी। बता दें, सेंट्रल टीबी डिवीजन की ओर से इसको लेकर स्टडी शुरू कर दी गई है।
राज्य यक्षमा पदाधिकारी डॉक्टर कमलेश कुमार ने बताया है कि Jharkhand में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में रामगढ़ जिले में इस स्टडी की शुरुआत की है। स्टडी के सफल होने के बाद राज्य के अन्य जिलों में भी इसकी शुरुआत की जाएगी। किन्नर समुदाय की समस्याओं के समाधान का हो रहा प्रयास मंत्री। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि किन्नर समुदाय की समस्याओं से वह वाकिफ हैं और इसके समाधान के लिए प्रयासरत भी हैं। राज्य सरकार समाज में बिना भेदभाव के राज्य की प्रगति के लिए काम कर रही है। समृद्ध Jharkhand, प्रगतिशील Jharkhand बनाने की दिशा में हमारी सरकार ने काम पूरा किया है और इसी उद्देश्य के साथ भविष्य की रणनीतियाँ भी तैयार हो रही है। स्वास्थ्य मंत्री बुधवार को नामकुम स्थित लोक स्वास्थ्य संस्थान के सभागार में किन्नर समुदाय में स्वास्थ्य जागरूकता को लेकर आयोजित एडवोकेसी कार्यक्रम को बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Jharkhand के द्वारा उत्थान किन्नर समुदाय के अधिकारियों के लिए काम करने वाली संस्था के सहयोग से कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 28 को। Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 28 जुलाई को रांची जिले के परीक्षा केंद्रों पर होगी। परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की सूचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जल्द देगा। परीक्षा में शामिल होने के लिए 40 प्रतिशत या इससे अधिक निःशक्तता वाले अभ्यर्थियों को मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी या सिविल सर्जन द्वारा लिखने में शारीरिक अक्षमता का प्रमाण पत्र देने का आयोग सब्सक्राइब की सुविधा देगा। श्रुति लेखक या स्क्राइब की सुविधा के लिए संबंधित अभ्यर्थी को 28 जुलाई तक जेएसएससी में आवेदन देना होगा। बाद में आए आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। आयोग परीक्षा के बाद अल्प सूचना के आधार पर प्रमाण पत्रों की जाँच करा सकता है। कांके में विवादित जमीन की सत्यापन करने पहुँची ईडी की कार्रवाई। जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जाँच कर रही ईडी की टीम ने बुधवार को कांके प्रखंड से अंचल क्षेत्र में विवादित जमीन का सत्यापन किया। करीब दर्जन भर वाहनों से पहुँची ईडी की टीम ने कांके के चामा मौजा में सीएनटी व सरकारी जमीन सत्यापन किया। कांके रिसोर्ट व कांके अंचल भी पहुँची। वहाँ अंचल कार्यालय में जमीन का दस्तावेज खंगाला व विवादित जमीन मामले में आम जनता से भी मिली और उनका बयान रिकॉर्ड किया। ईडी ने कांके के सीओ, सीआई का मोबाइल जब्त किया है। मोबाइल में नीचे से ऊपर तक रिश्वत की राशि बांटने का सबूत मिला है। वहीं ईडी ने ग्रामीणों के चुनाव बहिष्कार संबंधित रजिस्टर भी जब्त किया है। जमीन माफिया पर कार्रवाई नहीं होने पर ग्रामीणों ने लोकसभा चुनाव का बहिष्कार का निर्णय लिया था। हालाँकि ग्रामीण सीओ के आश्वासन पर माने थे। चक्रधरपुर में नक्सलियों का तांडव, रेलवे ट्रैक उड़ाने की थी प्लानिंग। भाकपा माओवादी नक्सली ने बंद के दौरान चक्रधरपुर रेल मंडल के अंतर्गत आने वाले मनोहरपुर और जराई केला स्टेशनों के बीच बैनर लगाने के बाद बम लगाने के लिए रेल पटरी की फीस प्लेट उखाड़ दिया था, लेकिन इसकी सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुँचे सुरक्षा बल के जवानों की कार्रवाई से नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम हो गई। इस घटना के कारण हावड़ा मुंबई मुख्य रेल मार्ग में चार घंटे तक ट्रेनों का परिचालन बाधित रहा। यह घटना बुधवार की अहले सुबह दो बजे की बताई जा रही है।
Jharkhand के चांडिल में वज्रपात से तीन की मौत, तीन घायल। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले के चांडिल के भादुडीह में बुधवार की शाम वज्रपात से तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन लोग झुलस गए हैं। मृतकों में मां बेटा समेत एक अन्य शामिल है। हादसे के बाद सभी को तत्काल जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने तीन लोगों को मृत घोषित कर दिया है। बता दें, चांडिल के भादुडीह साप्ताहिक हटिया में लोग खरीदारी कर रहे थे। इसी दौरान तेज बारिश होने लगी और गरज के साथ वज्रपात हुआ। इसमें तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन लोग झुलस कर घायल हो गए। हादसे के बाद सभी को तत्काल इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सीएम हेमंत बोले, सरकार आपकी है, समस्याओं का होगा त्वरित समाधान। मुख्यमंत्री Hemant Soren से बुधवार को लोगों ने मुलाकात की और उन्हें अपनी समस्याओं से अवगत कराया। सीएम ने कहा है कि यह आपकी सरकार है, जनता के हित में हमारी सरकार पूरी संवेदनशीलता के साथ लगातार काम करती आ रही है। उन्होंने लोगों को भरोसा दिलाया है कि आपकी समस्याओं का त्वरित समाधान किया जाएगा। इस अवसर पर लोगों ने Hemant Soren को मुख्यमंत्री के दायित्व संभालने पर बधाई दी है। बता दें, cm Hemant Soren से उनके आवास पर फरियादियों ने मुलाकात की और अपनी समस्याएं उनके समक्ष रखी। फरियादियों में महिला, पुरुष और बुजुर्ग शामिल थे। रांची के विभिन्न स्थानों से लोग अपनी समस्याओं को लेकर रांची पहुंचे थे। मुख्यमंत्री ने उनकी बातें सुनी और भरोसा दिलाया कि Jharkhand में आपकी सरकार है, आपकी समस्याओं का त्वरित समाधान किया जाएगा। चाईबासा में आयोजित आदिवासी युवा महोत्सव में देश भर के 2500 युवाओं का होगा जुटान। राष्ट्रीय स्तरीय आदिवासी युवा महोत्सव का आयोजन इस बार चाईबासा में 13 और 14 जुलाई को हो रहा है। इस महोत्सव का आयोजन आदिवासी हो समाज महासभा कला एवं संस्कृति भवन हरिगुट्टू में किया जा रहा है। इसमें देश के विभिन्न राज्यों से 2500 से अधिक युवा शामिल होंगे। यह महोत्सव आदिवासी समुदाय के युवाओं के लिए अपनी मातृभाषा, शिक्षा और सामाजिक दस्तूरों के प्रति गहरे चिंतन और मंथन का अवसर प्रदान करेगा। यह जानकारी आदिवासी हो समाज महासभा के राष्ट्रीय महासचिव गब्बर सिंह हेम्ब्रम ने दी है। उन्होंने बताया कि आधुनिक कंप्यूटर युग में आदिवासी समाज के युवा अपनी मेहनत और लगन के बल पर हर क्षेत्र में प्रगति कर रहे हैं। Jharkhand में सात लाख ड्रॉप आउट बच्चों की कोई जानकारी नहीं। Jharkhand के आउट ऑफ स्कूल और ड्रॉप आउट सात लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ पैंसठ बच्चों की कोई जानकारी नहीं है। स्कूली शिक्षा व स्वच्छता विभाग ने इसे गंभीरता से लिया है। यू डैश दो हज़ार तेईस चौबीस के ड्रॉप बॉक्स में आठ लाख चौबीस हज़ार उनचालीस बच्चों में सात लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ पैंसठ बच्चों के ड्रॉप आउट का स्टेटस नहीं भरा गया है। इस जानकारी को भारत सरकार स्वीकार नहीं कर रही। इस पर Jharkhand सरकार ने सभी जिलों को बच्चों के ड्रॉप आउट होने के कारण जानते हुए ड्रॉप आउट स्टेटस अपडेट करने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।